Bigg Boss में भैया अकाल पड़ गया है खाने का और नौबत ये आ चुकी है कि घर वाले मिट्टी खा रहे हैं। <laughs> जी हाँ, किसने मिट्टी खाई है वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन भैया जो बिग बॉस इस बार कंटेस्टेंट का हाल कर रहे हैं ना, वो भैया बयान नहीं कर सकते काफ़ी लोग, क्योंकि हम तो दो दिन से एपिसोड देख रहे हैं, उसमें नहीं दिख रहा है, लेकिन लाइव देख कर देखो भैया, सारा दिन बस यही खाने पे चर्चा होती है कि कितना खाना है, कितना बचा के रखना है, इतना अंडा खाना है और इतना पोहा खाना है, एक चम्मच दो चम्मच सभी खाएंगे ताकि दोपहर में फिर खाएंगे। ज़्यादा बोलना नहीं है क्योंकि जो खाया हुआ है वो एनर्जी उसकी वेस्ट हो जाएगी, जो खाया है वो। तो ये चीज़ें चल रही है, प्लानिंग चल रही है तगड़ी तगड़ी, कुछ कोई खा पी नहीं रहा है। सभी बोल रहे हैं कि भैया खाने की अहमियत है, वो यहाँ पर आके समझ रहे हैं। वहीं पर अगर बात करें तो दीपक चौरसिया बोल रहे हैं कि भैया मैं जब वहाँ पर था तो तरह तरह का तरह तरह का खाना मुझे सामने आता था, मैं पक गया था कि भैया क्या खाऊं और क्या ना खाऊं, मुंह बनाता था, है ना। लेकिन यहाँ पर तो मुझे पोहा मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, वो भी बहुत बड़ी चीज़ लग रही है। तो यहाँ पर ये हाल हुआ है घर का, घर का और कंटेस्टेंट को अहमियत पता चली है। लेकिन बिग बॉस भैया ये सब कर क्यों रहे हैं भैया? या तो इन, इन्होंने कोई गलती की होती फिर तो सजा दे देते। अब यहाँ पर क्या हुआ कि शिवानी कुमारी जो घर से मिट्टी लेकर आई थी, अपने जो एक लोटा होता है उसमें भैया मिट्टी भर के वो लेके आई थी छोटे में कि भैया मेरे गांव की मिट्टी है, अपने पास रखूंगी तो ये मेरे गांव का आशीर्वाद है। अब उसने क्या किया कि खाना तो मिल नहीं रहा, उठाया वो लोटा और उसमें से मिट्टी चुटकी भर उठाकर वो खा रही है लगातार। सभी घर वाले पूछते हैं कि भैया क्या खा रही है, तो बोलती है मिट्टी खा रही हूँ, मेरे गांव की मिट्टी है। तो सब हैरान होते हैं, शॉक्ड होते हैं कि भैया ये क्यों कर रही हो। अरमान मलिक बोलता है कि भैया ये हिंदुस्तान की मिट्टी है, इसको छोड़ो, जाओ पानी पियो, मुंह धो और ये सब नहीं करना, मिट्टी विट्टी नहीं खानी। तो मतलब ऐसी नौबत आ चुकी है घर में कि घर वाले बोल रहे हैं कि भैया हमने गलती कर दी यहाँ पर आकर, क्योंकि खाना नहीं मिलेगा तो लड़ाई झगड़े कहाँ से होंगे, कहाँ से वो होगा। लेकिन बिग बॉस का प्लान ये है कि जब खाना नहीं देंगे तो सब में चिड़चिड़ापन होगा और सब सभी आपस में लड़ेंगे, एक दूसरे को मारेंगे, कूटेंगे, पीटेंगे, ये सब होगा और खाने पे जरा जरा से खाने पे लड़ाई होगी। लेकिन ऐसा तो नहीं हो रहा है फिलहाल के लिए। तो बिग बॉस को थोड़ा समझना चाहिए, ऑलरेडी तीन दिन हो चुके हैं, घर में इतना खाना नहीं है, जिसके चलते घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हैं। और बिग बॉस में जाने से पहले भैया मोटे ताजे होकर ही जाना चाहिए, क्योंकि बाद में ये हालत होती है। अब देखो बाद में जब ये घर जाएंगे तो देखना किस हालत में होंगे। तो आप क्या बोलेंगे गाइज, कमेंट बॉक्स में लिख डालिए। हम आपको B B O T T season three की हर एक अपडेट सबसे पहले दे रहे हैं। SECOND NEWS को इसलिए फेसबुक पर फॉलो कर लेना है, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आपने सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि आप तक हर एक अपडेट सबसे पहले पहुंच पाए। पांच लोग नॉमिनेट हो चुके हैं, अब उसमें से शिवानी कुमारी के ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं। हो सकता है कि एक हफ्ता सबको मौका दिया जाए कि इस हफ्ते नो एलिमिनेशन रखते हैं, ऐसा भी हो सकता है। क्या बोलेंगे, किसे होना चाहिए बाहर, लिख डालिए कमेंट बॉक्स में।